नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
नेशनल कॉन्फ्रेंस चीफ और जम्मू कश्मीर के पूर्व CM फारूक अब्दुल्ला ने गुरुवार को आर्टिकल 370 पर पीएम मोदी के बयान पर पलटवार किया। अब्दुल्ला ने कहा, अगर 370 इतना बुरा था तो मैं चाहूंगा कि पीएम राज्यसभा में तत्कालीन नेता प्रतिपक्ष गुलाम नबी आजाद का भाषण सुने। अब्दुल्ला ने कहा, गुलाम नबी ने सदन में गुजरात और जम्मू कश्मीर की तुलना की थी। उन्होंने आंकड़ों के साथ साबित किया था कि जम्मू कश्मीर ने गुजरात की तुलना में ज्यादा तरक्की की है। अगर 370 सचमुच जिम्मेदार था तो जम्मू कश्मीर में इतनी तरक्की कैसे हुई? फारूक ने कहा, पीएम मोदी अपने हर भाषण में वंशवाद राजनीति पर निशाना साधते हैं, जबकि भारत में आजादी के बाद से कोई वंशवादी शासन नहीं रहा है। जम्मू कश्मीर में वंशवादी शासन कहाँ है? मैं एक मुख्यमंत्री के रूप में चुनाव हार गया क्योंकि लोगों ने मुझे नकार दिया था। पूर्व CM ने यह भी कहा कि आर्टिकल 370 खत्म करने से शिक्षा महंगी हो गई है। उन्होंने कहा, पहले प्राइमरी स्कूलों से लेकर यूनिवर्सिटी तक शिक्षा फ्री थी, आज यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के लिए फीस लगती है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।